हेलो स्टूडेंट, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सिक्स क्लास के लेसन टू के बारे में, जो है अक्षांश और देशांतर रेखाओं के नाम से, यानी कि लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के नाम से है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और समझने का प्रयास करें। साथ ही साथ आप अपने हाथ में कॉपी और पेन रखें, जो जो भी आपको बताया जा रहा है उसे आप अपनी कॉपी में लिखते चलें और साथ जो भी इसमें चित्र या डायग्राम बनाए जा रहे हैं उसको आप अपनी कॉपी में बनाने का प्रयास करें। तो शुरू करते हैं LATITUDES AND LONGITUDES, यानी कि अक्षांश और देशांतर रेखाएँ। अक्षांश और देशांतर रेखाएँ क्या होती है? देखो, पृथ्वी को यानी कि अर्थ को समझने के लिए, स्टडी करने के लिए, उसको स्टडी करने के लिए भूगोलवेत्ताओं ने, ज्योग्राफर ने क्या किए, पृथ्वी को ग्लोब के रूप में प्रदर्शित किया, ग्लोब के रूप में उसे बनाया और स्टडी के हिसाब से ग्लोब पर कुछ लाइनें खींची और उन्हीं लाइनों को अक्षांश और देशांतर रेखाएँ कहा जाता है। कुछ ग्लोब इतने बड़े थे कि उनको कैरी करना संभव नहीं, संभव नहीं था, उनको कैरी करना एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना में कठिनाई होती थी। तो कुछ ग्लोब छोटे बनाए गए स्टडी के हिसाब से, स्टडी करने के लिए, अध्ययन के हिसाब से। तो इन्हीं के बारे में बात करते हैं। तो शुरू करते हैं अक्षांश और देशांतर रेखाएँ। मान लीजिए ये क्या हमारा, हमारी पृथ्वी है, ये क्या है, हमारी पृथ्वी है। इस पृथ्वी पर हमने बीचों बीच जीरो डिग्री एक लाइन ड्रॉ की और हमने इस लाइन को नाम दिया विषुवत रेखा, यानी कि इक्वेटर। इसको क्या नाम दिया? इक्वेटर, जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। ऊपर वाले भाग को हमने नाम दिया, उसको नाम दिया हमने उत्तरी ध्रुव, इसको क्या कहते हैं उत्तरी ध्रुव, और इसको दक्षिणी ध्रुव। पृथ्वी को दो बराबर भागों में इस लाइन ने बांट दिया। जो उत्तरी ध्रुव में जो भाग था इसको हमने नाम दिया उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध। आप अपनी कॉपी में लिखते रहे जैसा आपको बताया जा रहा है। और दक्षिणी ध्रुव में इसको हमने नाम दिया दक्षिणी गोलार्ध। ये दो गोलार्धों में पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट दिया। पृथ्वी को दो बराबर भागों में इसने डिवाइड कर दिया इक्वेटर, इक्वेटर ने, इसको आप ध्यान रखें। इसी तरह और हमने लाइन ड्रॉ की, इसे आप अपनी कॉपी में बना लीजिए, मैं इसको रफ कर देता हूँ। और लाइन ड्रॉ की, जैसे साढ़े तेईस डिग्री हमने एक लाइन और ड्रॉ की, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश एक लाइन और ड्रॉ की और इसको हमने नाम दिया कर्क रेखा, कर्क रेखा इसको नाम दिया, यानी tropic of Cancer, tropic of Cancer इसको हमने नाम दिया। कैंसर लोग बीमारी वाला कैंसर नहीं है, कर्क को इंग्लिश में कैंसर कहा गया, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसी तरह उत्तरी गोलार्ध में ही हमने और लाइन्स ड्रॉ की, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, और इसको हमने नाम दिया आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक वृत्त या अंटार आर्कटिक सर्कल इसको हमने नाम दिया। इस तरह से ये तीन इंपॉर्टेंट लाइन है जो क्या है अधिकतर हर परीक्षा में पूछी जाती है। और भी ऐसे लाइन्स, ये जो लाइन्स है ये केवल तीन ही नहीं है, ये लाइन्स कितनी है, यानी कि जीरो डिग्री से यहाँ तक, यानी कि इस पॉइंट तक ये नब्बे डिग्री है, इसको ध्यान रखना। ये टोटल कितने हैं, नाइनटीन है, नाइन्टी है, ये कितने नब्बे है, और ये जीरो से इस यहाँ तक इस पॉइंट तक कितने हैं, ये भी नाइन्टी है। तो टोटल नाइन्टी और नाइन्टी कितने हो गए, एक सौ अस्सी, one zero eight, one zero, one hundred eighty हो गए। इसी तरह एक ये जो बच गया, ये हमारा विषुवत रेखा यानी कि इक्वेटर था, इसको भी जोड़ते हैं तो टोटल कितने हो जाते हैं, एक सौ इक्यासी, वन एट वन, यानी टोटल जो अक्षांश हो गए वो कितने हो गए, एक सौ इक्यासी हो गए। इसको आप ध्यान रखें, अपनी कॉपी में लिख लें। देखो नब्बे हमने उत्तरी ध्रुव में खींचे, नब्बे दक्षिणी ध्रुव में खींचे, इस तरह से। तो नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी हो गए, वन एटी हो गए, और एक हमारा ये हो गया, तो टोटल कितने हो गए, एक सौ अस्सी अक्षांश ग्लोब पर खींचे गए हैं। इसको आप ध्यान रखेंगे। अब ये अक्षांश जो है ये क्या काम में आते हैं, ये एक मौसम, जो भी जिस जगह का जो मौसम है, जो तापमान है, उसके बारे में ये जानकारी देते हैं। एक अक्षांश से दूसरे अक्षांश की जो दूरी होती है, इसको भी आप याद रखेंगे, ये 111 किलोमीटर, 111 किलोमीटर होती है। इस बात को आप ध्यान रखें, एक अक्षांश से दूसरे दूसरे अक्षांश के बीच की दूरी जो है वो 111 किलोमीटर है, 111 किलोमीटर होती है। जो अब इन लाइंस को आप याद रख लें, इन लाइन को क्या क्या कहते हैं, जो इंपॉर्टेंट लाइन है, जीरो डिग्री को, जीरो डिग्री जो विषुवत रेखा है, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। कर्क रेखा है ये। साढ़े छियासठ डिग्री जो है इसको हम साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक सर्कल कहते हैं इंग्लिश में इसको। और इसी तरह जो दक्षिण में है, दक्षिण में यानी कि दक्षिणी ध्रुव में, दक्षिणी ध्रुव में साढ़े साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसको हम कहते हैं मकर रेखा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैरिकॉप कॉप्रिकॉन, इसको मकर रेखा कहा गया है, इसको याद रखेंगे। इसी तरह साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसको हम क्या कहते हैं, अंटार्कटिक वृत्त, अंटार्कटिक वृत्त यानी कि अंटार्कटिक सर्कल इसको कहते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण अक्षांश है, आपने ये जाना। अब बात करते हैं देशांतर क्या होते हैं। देखिए देशांतर रेखाएं क्या हैं, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली जो खड़ी लाइनें हैं उनको क्या कहते हैं, देशांतर कहते हैं। इस तरह से ये लाइनें खींची जाती है और ये क्या है, पश्चिम में 180 है और पूरब में 180 है। इस तरह से ये टोटल कितनी है, 360 होती है, इसको आप याद रखेंगे। इस तरह से आप देख रहे हैं कि ग्लोब बनकर तैयार हो जाता है हमारा, और ग्लोब को इसी प्रकार से बनाया गया है पृथ्वी को समझने के हिसाब से। तो देशांतर कितनी होती है, यानी कि पश्चिम में कितनी? 180 और पूरब में भी 180 यानी कि तो टोटल 360 क्या हो गए? अक्षांश हो गए। तो अब हम इसमें आगे, तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और आपने कॉपी में इसको लिख लिया होगा। तो अब बात करते हैं आगे, इसके कुछ और भाग है। हीट जोन ऑफ अर्थ, यानी कि हमारी पृथ्वी के जो पृथ्वी के जो ताप कटिबंध है उनके बारे में बात करते हैं। पृथ्वी के ताप कटिबंध यानी कि हीट जोन ऑफ अर्थ। पृथ्वी के ताप जो कटिबंध है उनको इस प्रकार से समझा जा सकता है, यानी कि उष्ण कटिबंध यानी कि ट्राइड ट्रॉइड जोन जिसको उष्ण कटिबंध कहते हैं, और शीतोष्ण कटिबंध किसे कहते हैं? टेम्परेट जोन जिसको हम शीतोष्ण कटिबंध के नाम से जानते हैं। हिंदी में इसको टेम्परेट जोन कहते हैं और इंग्लिश में इसको टेम्परेट जोन कहते हैं और इंग्लिश हिंदी में इसे शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। इसी तरह फ्रिजिड जोन यानी कि शीत कटिबंध, जिसको हिंदी में शीत कटिबंध कहा गया और इंग्लिश में फ्रिजिड जोन कहा गया है। तो इसको थोड़ा ग्लोब से समझते हैं, जो मैप बनाए इसके हिसाब से समझते हैं। देखो हमारा जो सन है, इसकी जो सनरेज है, ये जो हमारा सनरेज है यानी कि इसकी जो ये जो किरणें हैं, ये जो सनरेज जो पृथ्वी के जिस भाग पे पड़ती है, इस भाग पे पड़ती है, यानी कि उष्ण कटिबंध यानी जिसको ट्रॉइड जोन कहा गया है, इस ट्रॉइड जोन पे जब गिरती है सूर्य की किरणें तो ये सीधी गिरती है, यानी कि सूर्य की जो किरणें वर्ष भर जो सीधे सिर के ऊपर रहती है, उस भाग को हम उष्ण कटिबंध यानी कि ट्रॉइड जोन कहते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। ट्रॉइड जोन कौन सा हो गया, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, यानी कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो ये उष्ण कटिबंध वाला भाग पाया जाता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। <coughs> इसी तरह आगे हम बढ़ते हैं तो इसी में जो शीतोष्ण कटिबंध वाला जो क्षेत्र है इसको हम टेम्परेट जोन कहते हैं, यानी कि टेम्परेट जोन यहाँ सूर्य किरणें वर्ष भर सीधी नहीं गिरती है, बल्कि क्या है, तिरछी गिरती है। सनरेज जो है वो क्या है, तिरछा आता है, सनरेज तिरछी गिर, जो किरणें वो तिरछी जाती है, इस वजह से यहाँ का जो, जो मौसम है, तापमान है, वो उष्ण कटिबंध वाला पाया जाता है। तो ये जो है इसको आपने उत्तरी ध्रुव में पढ़ा, इसी को हम दक्षिणी ध्रुव में पढ़ते हैं। दक्षिण, दक्षिणी ध्रुव में ट्रॉइड जोन जो है ये आपने पढ़ा है, इसमें वर्ष भर सूर्य किरणें क्या सीधी गिरती है, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह आगे बात करते हैं इसमें शीतोष्ण कटिबंध, जो यहाँ पर भी क्या है सेम स्थिति है, सूर्य किरणें क्या यहाँ पर तिरछी गिरती है, सनरेज जो तिरछा आएगा दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध के क्षेत्र में। तो दक्षिणी जो दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध है जिसको साउथ टेम्परेट, टेम्परेट जोन कहा गया है, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसी तरह लास्ट जो है शीत कटिबंध, ये दोनों क्षेत्र में पाया जाता है, साउथ पोल में भी और नॉर्थ पोल में भी। जो नॉर्थ पोल में है इसको शीत कटिबंध कहते हैं, यानी कि फ्रिजिड जोन कहते हैं। यहाँ पे सूर्य किरणें क्या है, वर्ष भर क्या है, पहुँचती नहीं है, यानी पहुँचने वाला भी यानी कि वहाँ वर्ष भर अंधेरा रहेगा, पूरे ईयर वहाँ पर सनलाइट नहीं पहुँच पाएगी, ऐसा नहीं है। वहाँ पर वर्ष में एक बार, वर्ष में क्या है, छः महीने यहाँ पर किरणें रहती है, सूर्य की जो सनरेज गिरता है और छः महीने यहाँ पर अंधेरा रहता है। तो इस तरह फ्रिजिड जोन में हमारे जो पृथ्वी का जो सूर्य की जो किरणें हैं वो क्या है, बहुत कम पहुँचती है, इसलिए यहाँ पर क्या है, बर्फीला क्षेत्र पाया जाता है, यहाँ पर बर्फ़ जमी रहती है, इसको फ्रिजिड जोन कहा गया है। तो ये इसमें आपने पृथ्वी के जो ताप कटिबंध थे इनके बारे में जाना। तो अब बात करते हैं देशांतर रेखाओं की। देशांतर रेखाएं क्या है इसके बारे में बात करते हैं। इसको आप कॉपी में लिख लीजिए या इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देशांतर रेखाओं की देशांतर रेखाएं लॉन्गिट्यूड लाइंस, इनके बारे में बात करते हैं। इनको समझने से पहले एक बार फिर से हम लेटीट्यूड को देख लेते हैं, अक्षांश रेखाओं को फिर से थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। साढ़े जो जीरो डिग्री उत्तरी अक्षांश ये क्या है, पृथ्वी के बीचों बीच में हमने एक लाइन खींची थी जिसको हमने विषुवत रेखा कहा और हमने पृथ्वी को दो भागों में बांट दिया। जो ऊपर वाला भाग था हमने इसको उत्तरी अक्षांश का और नीचे वाले दक्षिणी भाग को दक्षिणी अक्षांश कहा। तो बीचों बीच जो लाइन खींची इसको हमने विषुवत रेखा इक्वेटर नाम दिया। इसी तरह जो कर्क रेखा है वो साढ़े तेईस डिग्री है और आर्टिक जो वृत्त है वो आर्टिक आर्टिक सर्किल वो है साढ़े छियासठ डिग्री। इसी तरह दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा है साढ़े तेईस डिग्री और आर्ट अंटार्कटिक जो वृत्त है वो कितना है, साढ़े छियासठ डिग्री है। नब्बे उत्तरी नब्बे जो उत्तरी अक्षांश उत्तरी अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में खींचे गए हैं और नब्बे दक्षिणी गोलार्ध में खींचे गए हैं। तो टोटल ये नब्बे प्लस नब्बे टोटल कितने हो गए, एक सौ अस्सी क्या है, अक्षांश रेखा है। और एक हमारा ये क्या है, जीरो डिग्री हमने जो खींचा था, जीरो डिग्री विषुवत रेखा इक्वेटर, तो टोटल अक्षांश कितने हो जाते हैं, एक सौ इक्यासी अक्षांश हो जाते हैं। तो आप इनको ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं देशांतर रेखाओं की लॉन्गिट्यूड की। देखो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली जो रेखाएं हैं इसको हम क्या कहते हैं, देशांतर रेखाएं कहते हैं, लॉन्गिट्यूड कहते हैं। ये जो लॉन्गिट्यूड है ये उत्तर को दक्षिण से मिलाती है और इनकी संख्या 360 है, यानी कि पश्चिम में पश्चिम में 180 और पूरब में भी 180, यानी कि पश्चिम में कितनी खींची गई है, 180 और पूरब में 180, यानी कि टोटल 360 क्या खींचे गए हैं, लॉन्गिट्यूड खींचे गए हैं, देशांतर रेखाएं खींची गई है, इसको आप ध्यान रखेंगे। ये जो देशांतर रेखाएं ये क्या काम में आती है, ये किसी भी देश के समय को निर्धारण करने के काम में आती है। और अक्षांश रेखाएं हमेशा क्या काम में आती है, किसी भी देश का या किसी भी जगह का तापमान या उसका टेम्परेचर या उसके मौसम की जानकारी प्राप्त करने में देशांतर रेखाओं का योगदान रहता है। तो ये <coughs> देशांतर रेखाएं जो है इनके एक देशांतर से दूसरे देशांतर की जो दूरी है वो हमेशा 111 किलोमीटर ही होगी, इसको आप ध्यान रखेंगे। 111 किलोमीटर वन अक्षांश से जो दूसरे अक्षांश है उसकी जो दूरी है इतनी रहेगी। इसी तरह एक जो लैंगिट्यूड है उससे दूसरे जो लैंगिट्यूड है उस तक सूर्य का जो सनरेस है उसके पहुंचने में कितना समय लगेगा, यानी कि एक देशांतर के, एक देशांतर से दूसरे देशांतर तक सूर्य का जो ताप है उसको पहुंचने में कितना समय लगेगा। एक देशांतर से दूसरे देशांतर में सूर्य का जो तापमान, जो किरणें है उसको पहुंचने में चार मिनट का समय लगेगा। कितने मिनट का? चार मिनट का समय लगता है, इसको आप ध्यान रखेंगे। ये, ये जो, ये जो लाइन है, यानी कि ये जो देशांतर रेखा है, इसको हम क्या कहते हैं, ये पृथ्वी, ये जो बीचों बीच खींची गई है, इसको हम कहते हैं प्रधान यामोत्तर रेखा, या इसको हम विषुवत रेखा भी कह सकते, इसको विषुवत रेखा, प्रधान यामोत्तर रेखा कहते हैं, और इसको हम ग्रीनविच रेखा भी कहते हैं, ग्रीनविच रेखा, प्रधान यामोत्तर रेखा भी इसको कहते हैं, यानी कि जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री है। जिस प्रकार हमने अक्षांश रेखाओं को जीरो डिग्री विषुवत रेखा कहा, इसी तरह इसको हमने प्रधान यामोत्तर रेखा या ग्रीनविच रेखा हमने इसको नाम दिया। तो ये ध्यान रखेंगे, ये समय निर्धारण में काम में आती है, यानी कि एक, एक देशांतर को दूसरे देशांतर पहुंचने में चार समय लग, चार मिनट का समय लगता है। इसी तरह भारत का जो, जो समय मानक रेखा है, यानी कि जो टाइमलाइन है भारत की, वो कितनी है, साढ़े बयासी डिग्री है। कितनी है, साढ़े बयासी डिग्री है। इसको आप ध्यान रखेंगे। भारत का जो समय मानक रेखा जो है साढ़े बयासी डिग्री है, और ये जीरो डिग्री ये पूरे विश्व की मानी गई है, यानी कि ये ग्रीनविच जो रेखा है ये ग्रीनविच शहर, ब्रिटेन के ग्रीनविच शहर से निकलती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, ग्रीनविच रेखा कहते हैं। इंग्लैंड के एक शहर है ग्रीनविच शहर, वहाँ से ये रेखा गुजरती है। और भारत में ये साढ़े बयासी डिग्री है जो इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है, इलाहाबाद में एक शहर है नैनी, वहाँ से ये रेखा गुजरती है, इसको आप ध्यान रखेंगे। अब समय कैसे ज्ञात किया जाता है, देखो किसी भी जगह का समय ज्ञात करने के लिए, जैसे भारत का समय अगर ज्ञात करना है तो क्या होगा, साढ़े बयासी डिग्री जो भारत का समय रेखा है इसको हम चार से गुना करते हैं तो निकल के ये आता है तीन सौ तीस मिनट, यानी कि कितने होगा, तीन सौ तीस मिनट। अगर इसको हम और में या घंटे में बदलेंगे तो कितना होगा, साढ़े पाँच, यानी कि थ्री, साढ़े पाँच घंटे, यानी कि साढ़े पाँच घंटे क्या है, हम पूर्व पश्चिम, पश्चिमी जो देश है उनसे आगे हैं। यानी कि भारत जो कहाँ सिचुएटेड है, भारत इस जगह सिचुएटेड है, तो भारत की जो स्थिति है वो इस जगह है, इसको आप ध्यान रखेंगे। भारत जो है वो पूरा का पूरा दक्षिण उत्तरी गोलार्ध में विषुवत रेखा कहा, इसी तरह इसको हमने प्रधान यामोत्तर रेखा या ग्रीनविच रेखा हमने इसको नाम दिया। तो ये ध्यान रखेंगे, ये समय निर्धारण में काम में।